सब्सक्राइब करें हमारा ओफिशल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबा कर पाएं सभी नोटिफिकेशन नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेश कारेक्रम में जिसका नाम है शद्धा दर्शन और मैं हूँ मौलिका शर्मा कहते हैं सद्धगुरु मेरा सूर्मा करे भ्रम पर चोट भीतर हासा हात दे बाहर मारे चोट वास्तविक्ता में इन रहस्यों को इन जानकारियों को हम नहीं जान पाते हैं गुरु को समझना जानना वाकरी बहुत जरूरी है और एक यदि आपको सक्षम गुरु मिल गया है तो बस उसकी शरण में चले जाए और ऐसे ही सक्षम गुरु हमें भी प्राप्तों हैं जो रेकी जुड़ा अद्भुद ज्यान आपने रेकी की जगा पे यह डिवाइस सीक्रेट साइंस को क्यों चुना क्यों बनाया आप हमें विस्तार पूर्वग बताएं दिल्ली में हम आने पर रेकी ग्रैंड मास्टर्स सब लोग हमारे कई बर ले अपने में क्लास लिए और हमारा ओरा भी ना पे तो यह लोग हमस पैसा लेते हैं एक्षेंज अफ एनर्जी कहा करके और प्रोफेशनल हैं का जाया पैसे कमाने का जरिया और माधम बना ले तेरी की को पैसा प्रोफेशनल हो गया है इसलिए हमने जब सोचा कि नहीं यह लोग ध्यान के लिए बात नहीं करते हैं जो असली जीवन का रहस्य ह जिसे कि हम अपने उर्जा को अपने जागरित करें और हम भी शमाधी में जाएं यह नहीं हो पाता है तब हम भी जबकि हम लोग सब लोग पढ़ली करके नोकरी खुझते हैं मैं जो है पढ़ली करके विज्ञान से और हिंदी से और लौश से उच्छा लेने के बाद हम भी हिमाले के दोड़ा किया लगभग तीहत्तर से लेकर के अठटर उनहात्र तक हिमाले में दोड़ते रहे विभिन प्रगा के शाधना में दिवी में तो हमको भी वहां पर एक बार घुठने में हम यसे जगह ठहर हुए थे हिमाले में जहां कि तीन-चार दिन के पैदल से जा आप खाने के लिए अब समझे क्या मिलेगा तो वह प्राण विद्ध्या होती है वहां हम लोग सीखे जाने आगी जैसे आप खाने में एक सोलिड लेते हैं जैसे पहले आप रेल गाड़ी देखे होंगे रेल गाड़ी कोईला से चलता था कितनी स्पीड कितनी बोगियां हो हो गया है ज्यादे उसमें बोगि भी लगने लगा और ज्यादे उसका स्पीड वह जोर घर गया इसी अधार हमनेसा न कि हैपालज है जिसको हमाले में लोगS और प्राणायाम या फिर और जो विधायें जो हम अब देखते हैं टैवी टीवी चैनल्स पर भी यह योग की पद्यतिये हैं और आम बात करें रेकी की तो इन दोनों में क्या अंतर है क्या देखेंजिए वह जो आप देखते हैं उठना बैठना दाएं-बाएं हाथ करना दैट यह जिन आपके प्रिश किंगे हैं जिसे आपने राज जोग भक्वाक्वान क्रिश्न के लिए हैं-अऔर कहें हैं-गोई और राथ पर बैठे हुए तू फ्लाना अमुख करो और मज़े तर बूर्वह हो देखते रहो और जुद करो जोग तो एक अंडेनल क्रिया होती है, जो आप काम भी करते रहें संसार में, जोग मिस्थित रहें, उसको जोग मुद्रा मिस्थित रहें, आप कार्थ करते रहें, तो उस तरह का हमने वहाँ पर खोज किया, उस प्रणयाम में, प्राण में स्थित रहने लगे, जिसमें अपड़ा भी नहीं कि या बान सकेगा, और कोई फोन भी नहीं चलने वाल वायर ले, तब हमाने अग्यात्न ध्यान में बैठे, ध्यान के बाद अंजान में मेरा हाथ चला गया इस पर, और चला गया जब ध्यान टूटा तो देखते हैं कि वह हील हो गया है, ठीक हो गया है, और शाथ ही हूँ, उसमें पंटी उटी कोई जूरत नहीं पड़ी, तब हमने सोचा कि नहीं यह प्राणी कूर्जा का प्रियूख किया जा सकता है, उसी अधार पर हमने यह दिप गुप्त बिज्ञान यहां रहा करके समाधिस निकलने के बाद दिल्ली में हमने लिखा और बनाया, और इसके बाद हमने पहलý फिजिकल कलास अपने ही लेते थे, लेकिन अब हम साधक को, शिधक को, शिधाशिद को और विद्वीद्जारथियों को जो है, विद्या कलास का, यह हम नहीं लेते हमारे अचार लोग लेते हैं, हमने सेकड़ो अचारे देश-विद्श इसके बाद हम से एको सन्यासी भी बने यह सन्यासी और अचारी लोग देश में घुमकर क्लास लेते हैं हम अभी डिरेक्ट लेते हैं क्लास लेते हैं तो स्वर्विध्या का लेते हैं और स्वर्विध्या से कैसे अपने को आप समाधि में जा सकते हैं अपने को कैसे ठीक कर सक तो इस तरह से डिवाइन सेक्रेट साइंस दिल्ली में आया और इसमें आपको यह संजोग है कि रेकी के हमारे हाँ इसके बाद कहें कि नहीं इसमें ज्यादे एनर्जी है तो होही कहें कि यह जब इनर्जी रहती है मर जाने के पाद है कम होने लगती इस तरह से नहीं के दिविट बिग्ञान चला लकिन हमारे दिविगNew बिग्णन संसारी कामों के लिए हम कम महत्तों देते हैं हम देते हैं कि नहीं इसके माध्यम से आप अपनी आंतरिक उर्जा को डेबलब कीजिए आप जो है बुधत्तों को प्राप्त कीजिए या समाधी में जाए आप अपने को और लोगों से भिन बनाए जिसे कि आपके प्रिजेंस मात्र से सबसे बड़ी बात है कि स्वयम को पहचान कराती है रेकी बहुत सुन्दर जानकारी आप हमें बता रहे हैं लेकिन सरपतम आप हमें बता है कि यह दिवे गुप्त विज्ञान है क्या और क्यों वेक्तिस से जुड़कर अपनी जिवन की समस्ते समस्याओं का समधान करे या पर किस प्रकार स्वयम ही अपने तमाम प्रशनों के उत्तर जान ले गुरूजी आप हमें बताएं देखिए आप लोग सुने होगा है कि हमारे साथ पचास साथ आदमे के लासवान सोर गया था और संजोग से इसना बातावरन हो गया यहां पर मेडिया में वहां से लोग सं से जाते हैं और उसका बात्रूम हर जगा सरकारी बात्रूम इतने गंदा रहता है कि आप उसमें जा नहीं सकते हैं और बात देखिए लोटा और बोतल में पान लेकर बाहर जाते हैं यहां प्रिसिडेंट प्राइम मिनिस्टर को सब भेजा हमारे लोगों ने भेजा और आर्थना करो और अपना देवास्त दिव्यास्त को भेड़ो डियरेक्ट यहां संकर का चेत्र है भगवान संकर का और भेजो आप यह सर्प्राइज कीजिए कि हमारे 50-60 सिस जो है हिल्सा में जहां कुछ नहीं है पेंड पाउधा भी नहीं होता है और वह लोगों ने दिव पत्रिनाथ जब जाता हूं तो लोग हमारे सांद 10-50 गाड़ी लगे चल देते हैं कि विभीन परिस्तिति जब कि पथर गिर रहा होगा लेकिन मैं यहां से चल देता हूं तो यह दिवास्ति भी आप सर्प्राइज कीजिएगा कि पथर गिरना बंद हो जाता है रोट खूल दिया और अपने आदमियों को जगह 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 जो गये थे क्या नाव है किदार नाथ होगरा बोला लिया था ठीक दुग दन के बाद तेरह में अर्थ को एक आ गया बहुत लोग मारे गए लेकिन हमारे आस्रम में बदरिनाथ 10-10 जार लोगों का प्रती दिन भोजन लेकिन इसको हम लोग कहते हैं आपकी पॉब्लिकली मत करिए इसको अपने ध्यान के लिए रखिए लोगों को फाइदा के लिए कुछ हो सके तो कर देंगे बहुत-बहुत स्पागत है आपका नमस्कार आप गुरूजी से बात करें जैसे कि जो रोग है उसके लिए जब ध्यान आप करने की बीधी कला सिख जाईएगा जैसे ही ध्यान करने लगिएगा आप में और उर्जा कावाहन कीजिए जैसे कि जो रोग है उसके लिए आप उर्जा का वैसा वाहन कीजिए उस तरह का सारी चीजें जो है नेचर में भरी हुई है जैसे आप गाली से ले करके इस्तोत्र तक है जो भी आप अपने मुवाईल पर लगाते हैं वह चला आता है यहाप पर डिपेंड करता है जब अपने को ध्यान से कंसं टेंट होर करके वह जो है उर्जा का वहन कीजिए उस तरह की उर्जा जो है आपके सहस्तरार में आ जाएगी और सहस्तरार से होकर के अग्या चक्र पर अग्या चक्र से होते हुए आपको वह जो है नीचे उतरने लेगी लेकिन आपको अग्या चक्र पर यानि तिसरे नेतर से ही उस रीक पर हिलिंग करने हाथ होतकी कोई जरूरत नहीं है आप थर्ड आई से इसारा कीजिए और इनर्जी भेजिए वहाँ पर वह जो है रोग अपने आप हिल होने लएगा और कुछी मिनुटों में दखिए अगर ठीक हो जाएगा फिल हालियां पर वक्त वह एक छोट मॉम लूडल्स नो जंक फूड ची करेला चश्मा नहीं लगेगा और जानती हूँ हरी सबजियां खाने से स्किन अच्छी रहेगी और ब्रॉकली से इम्म्योनिटी और मेरे बालों के लिए हेल्डी बाल बनेंगे हर रोज और रूट्स शैंपू लगाने से अपने बालों क नमस्कार इस चोटे से ब्रेक के बाद एक बार फिर से बहुत बहुत स्पागत है आपका हमारे स्पीशी शिकारी क्रम में एक बार फिर से बता दें यदि आपके जहन में भी कोई प्रशने उतर जानना चाहते हैं स्क्रीन पर लगातार हमारे स्टूडिय नमबर्स फ्लाश तो चलिए रेकी जुड़ा अद्बुद ग्यान एक बार फिर से लेंगे हमारे स्कारी क्रम में उपसित सद्गुरू स्वामिश्री क्रिश्ननंद जी महराज से शुबारम करते हैं एक बार फिर से कारे क्रम का आशिरवार लेते हैं गुरुजी का गुरुजी बहुत बहु अपने को क्लीन करें अपने को शाफ करें और शाफ करें आप जो है कुछ दिव्यास द्यवास्त करना नहीं करना है Moment Secrets साइंशी से हम बता रहे हैं कुछ नहीं करने हैं आप में जो है जैसे रक्त का प्रवाह तेज करना है, दोनों हाथों खुब जोर से रगड लिजिए, जब रगड़िये का देखेगा एनर्जी का प्रवाह शुरू हो जाएगा, फिर जो है आप ध्यान करिए, ध्यान करके अपने गुरू का ध्यान किजिए, गुरू जो विधी बताया है, उसके अनुसार आप एनर्जी का आवहान किजिए, पूरा पूरे शरीर में आप देखेगा एनर्जी दोड़ने लएगी, भाहन किजिए, और तरो तजा हो जाएगा, आपके अंदर जो कुछ दिकत है, टेंसन है, या कोई धर्द है, पेन है, आप स्वेम ठीक होने लगेग आप सुच किजिए, आप फूल लफ एनर्जी हम हैं, जब ऐसा महसूस होने लएगा, तब दूसरे को आप कर सकते हैं, या प्रामरी स्टेज है, कि पहले अपने स्वेस्थ हो जाएं, तब दूसरे को स्वेस्थ कर सकते हैं जी और step why step भी चल जाता है जैसे पहला step आपने पता है फिर दूसरा step होता होगा फिर को तीसरा step कभ जाने व्यक्ति की वास्तविक्ता में वह हील हो चुका है पहले इस हाथ से ही बना गरगी शारा से बनाईए और बना कर उस पर छोड़िये जैसे कि पहला दूसरा तीसरा तीन देवास्तर पहला हम लोग शादक सिद्व में बताते हैं जब वहां से छोड़ दिये तो उसे ठीक हो जाएगा पहला सिल के जैसे हमने अभी तो अपने सिस् अब कार में जा रहा है अपने को सिल करके जाए एदी उसका एक्सिडेंट हो जाए तो हमसे पूछे आज तक हम को यह नहीं कोई कहा कि नहीं हम सिल किये हमेरे एक्सिडेंट हो गया है मेरा समान चूरी हो गया है दूसरी बात आप देखते हैं कि आज का लड़कियों के समान लेगा यह मिराइकिल आप कर सकते हो आप इसमें तो कोई बड़ी बात नहीं है थोड़े एक दू दिन के मेहनत से हम सिखिए और आप करिए शुरक्षित रहिए अपने भी देश को भी शुरक्षित रखिए यह सब यह मिराइकिल है नहीं यह हमारे दिश्यों का स्वेश में उतर जाती है जैसे आइंस्टीन जो था मरते समय बहुत रोने लगा था लोगों ने पूछा क्यों आप रो रहे हो कहा कि हमारे रहते ही हमने एटम बंब बनाया और हमारे रहते रहते एटम बंब ने ताओं के हाथ में चला गया और नागास जी का हिरोस्मा में इतना बड़ा भी स्फोर्ट हुआ कि हाल जो है हजारों लोग मारे गए यह मैं भारत में जनम लूँगा भारत में रिश्यू बनूँगा भारत के रिश्य ऐसे हैं आकि हाथ ही लाते ही सब कुछ कर सकते हैं लेकिन विधी बताए नहीं जब तक सुनको शुपात्र नहीं मि कि इसलिए हम पहले पात्र बनाए जाता है तब वहां प्रदान किया जाता है लेकिन समां के सुरक्षा कर सकता है यह यह जो है क्रौनी प्राइम प्रोसेस होता इति करे या फिर महीने में कुछ स्टब्स होते हों कि उसकी अकौरडिंग ली करे नहीं जब श्री स्री में सिखा जाता है तो उसको 21 दिन कम से कम प्रैक्टिस करना ही है ध्यान में उतर नहीं है जब हो जाता है शृता उसके अंदर उतर जाएगा तो आंख की शारे से हाथ की शारे से कर सकता है और डेली में वो विक्ति किस प्रकार प्रैक्टिस करें ये भी आप हमें बताएं। आप समझे कि आप बिजली का सब कनेक्शन ठीक है। टीवी लग गया है लेकिन फिर भी उसमें आता नहीं है। इसका मतलब कि एंटीना गरवड़ है। आपको देखते हैं कि जो आप बनाई है वह एंटीना है। जो आदमी बैठा है आपका उसके उपर वह बनाया गया है। जब आप ठीक ठीक दिशा में बैठना भी जान जाएगा, वहान भी करना जान जाएगा, वह एनरजी अपने आप आप आ जाएगी। जैसे उत्री धुरू में हमारे रिशी लोग रहते हैं। इसलिए उत्तर धुरू के तरफ हम लोग एधी हम पदमासन पर बैठते हैं, त अब इस उसी तरह से आसन का भी है आपको तं तंत्र का भी है साथ ही मुद्राय को जोगी जन immersion मादरी, जो आपका पोशन करती इसलिए आसन और मुद्रा जो दोनों को साधरा में मदद करती है। काफी सारे हमने ऐसे भी बाते देखी हैं, सुनी हैं, काफी सारे लोग कहते हैं, जब आप रेकी करते हैं, तो काफी सारी पास्ट लाइफ भी आपके साथ जुड़ी रहती है, जिसका एफेक्ट आज भी आज के जीवन में आपके साथ होता है, तो उसकी रेमेडी आप किस प् हवाई जहाज लड़ती है हवाई जहाज में उसका ब्लायक बोक्स खोजा जाता है और ब्लायक बंक्स में कौज अख्शिडेंट में इस सुधिट्थ分享 हम लेते बुर में पड़े हैं तो दुख बोगते हैं और कोई अच्छा और बुरा बने लगते हैं। प्रमु के बल पर उसको घ्ल भी सकते हैं नहीं तो बुला भी सकते हैं, तब उसके लिए हम लोगः ध्यान पड़ना पड़ेगा, समय के समर्थ सद्री गुरु के नजदीग जाना पड़ेगा, और और वह जाकर आपके सुक्ष शरीर नहीं, सुक्ष शरीर में जाकर हुल करे कारण शरीर में जाकर रेदी हील कर देते हैं या ठीक कर देते हैं वह सदा के लिए ठीक हो जाता है बहुत सुंचदर जानकारी आज इस कारेक्रम के जरीया आपने वदी लेकिन चलते-चलते संदेश वरूप क्या कुछ विशेश बताएंगे गुरुजी आप हमें बताएं हम संद्र यह कहना चाहेंगे कि हम लोगों को अपने ध्यान के द्वारा मानसिक सरीर से मेंटल बड़ी से आगे होना चाहिए अक्सर लोग हम फिजिकल पहला ही सरीर में रह जाते हैं इस्थुल सरीर मुलाधार चक्र पर मुलाधार चक्रह में जो है रिधी सिधी अपने आप मिल जाती है और जो इक्षा चाहते हैं होने लगता है उसके उपर बहुत उठते हैं तो मानसिक शरीर पर आ जाते हैं और मानसिक शरीर से ही सराप और आशिरवात देते हैं जो कुछ संशार में रिद्धी, सिधी, पईशा, प्रतिष्ट, everything is possible, और देवी देवतां का दर्सन, और्सन, मिलना, जुलना, सब यहां मानसिक शरीर से हो जाता है, लेकिन हम संशार में समझते हैं कि बहुत उचा हो गया, लेकिन यह आवा गमन के चकर में फड़ा हुआ है, एशार बहुत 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 शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार, आज के हमारे इस खास कारिक्रम में आप हमें दे इजाज़त हम फिर हाजिर होंगे कुछ और नहीं जानकारियों के साथ यदि आपके भी कोई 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 प्रशन है कारिक्रम के अंत में आप हमारा इमेल एंडर याद से नोट कर लिजेगा आज के इस खास कारेक्रम में हमें दें जलत नमस्कार